और आज का ये सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि conjunctions जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट ग्रामर का टॉपिक होता है, स्पेशली आपके बैंकिंग एग्जाम्स में, आपके एसएससी एग्जाम्स में, जहाँ पे आपके पैराजम्बल से क्वेश्चंस आते हैं, राइट, जहाँ पे आपके स्टार्टर्स और <coughs> जहाँ पे आपके स्टार्टर्स और कनेक्टर्स के क्वेश्चंस आते हैं। तो उसके लिए हमारे को ना कंजंक्शन का बेस समझना बहुत ज़रूरी है। तो समझते हैं conjunctions टॉपिक को। एक्साइटेड एवरीवन? यस, चलिए सो लेट्स गेट स्टार्टेड। आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले समझते हैं कंजंक्शन होता क्या है। कंजंक्शन जैसे कि नाम से समझ में आ रहा है, को एक प्रीफिक्स होता है जिसका मीनिंग होता है टुगेदर। को का मीनिंग क्या होता है? साथ में। जंक्शन क्या होता है? रेलवे जंक्शन होता है जहाँ पे बहुत सारी लाइंस मीट करती हैं। तो कंजंक्शन वर्ड का मीनिंग क्या होता है? कंजंक्शन वर्ड का मीनिंग होता है एक ऐसा शब्द या एक ऐसा फ्रेज या एक ऐसा पार्ट ऑफ स्पीच जो बहुत सारे शब्दों को कनेक्ट करे, बहुत सारे सेंटेंसेस को कनेक्ट करे, क्लॉजेस को कनेक्ट करे, फ्रेजेस को कनेक्ट करे। तो उस पार्ट ऑफ स्पीच को हम क्या बोलते हैं? उस पार्ट ऑफ स्पीच को हम कंजंक्शन बोलते हैं। कंजंक्शन के ऊपर ना बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, बहुत सारे टॉपिक्स हैं जो कंजंक्शन पे बेस्ड हैं। तो ये जो आपकी क्लास होने वाली है कंजंक्शन की, आ, ये मैं बहुत सारा मतलब तीन या चार पार्ट्स में बहुत डिटेल में आपको कंजंक्शन पढ़ाने वाली हूँ। तो हर वो कंजंक्शन जो आपके एग्जाम में आ चुका है या आ सकता है या जिसको हम यूज़ करते हैं अपनी जनरल लाइफ में, हम उस हर एक कंजंक्शन को पढ़ेंगे। और यहाँ पे हम जो कंजंक्शन इस पूरी की पूरी क्लास में पढ़ने वाले हैं बेटा, वो हम पढ़ने वाले हैं कैटेगरी बेसिस पे। कैटेगरी बेसिस पे क्या होता है, हमने conjunctions की बहुत सारी कैटेगरीज बनाई हैं कि ये वाला कंजंक्शन टाइम है, ये पर्पज़ है, ऐसे करके बहुत सारी कैटेगरीज बनाई हैं और हम हर एक कैटेगरी के सारे सारे conjunctions पढ़ेंगे। <clears throat> ठीक है, तो एक्साइटेड सभी लोग सेशन के लिए? How is the जोश? चलो तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन और सबसे पहली कैटेगरी पे मूव करते हैं। और सबसे पहली कैटेगरी आपकी क्या है? टाइम। ऐसे करके ग्यारह कैटेगरीज हैं जिसमें हमने सारे के सारे conjunctions को डिवाइड किया। तो सबसे पहली कैटेगरी जिसको हम पढ़ने जा रहे हैं that is time. Time का मतलब सभी को पता है, टाइम का मतलब क्या होता है? समय। तो वो conjunctions जो हमें कहीं ना कहीं समय के बारे में बताते हैं। समय के बारे में बताने वाले आपके कौन-कौन से conjunctions हो सकते हैं? आपके conjunctions हो सकते हैं जैसे कि बिफोर हो गया, आफ्टर हो गया, सिंस हो गया। सिंस का मीनिंग क्या होता है? जब से, जब से मैंने तुमको देखा है, है ना, सिंस हो गया। फिर आपका हो गया नो सूनर। नो सूनर के साथ क्या लगता है? Then लगता है। इसका मतलब होता है जैसे ही, जैसे ही मैंने घर में एंट्री करी तभी बारिश आ गई, तो नो सूनर हो गया। फिर आपका हो गया for example as soon as.
एज सून का मतलब, एज सून एज का मतलब क्या होता है? बिल्कुल तुरंत के तुरंत ही। As soon as I entered the house it started raining, as soon as हो गया। तो ऐसे बहुत सारे conjunctions हैं जो टाइम को डिनोट करते हैं, वो बताते हैं कि वो एक्शन किस समय हुआ। व्हेन हो गया। तो पहले हम सबसे पहले कैटेगरी कौन सी पढ़ने वाले हैं? सबसे पहली कैटेगरी हम conjunctions की जो पढ़ने वाले हैं वो है टाइम की। चलो तो सबसे पहले कंजंक्शन पे आते हैं। कौन कौन से हमारे conjunctions हैं? Before, after, till, since, when and while, ये सारे के सारे हमारे conjunctions आते हैं। एक एक करके सारे conjunctions को पढ़ेंगे। तो कुछ एग्जाम्पल से इन conjunctions को पढ़ने के सब समझते हैं। Mary had left before my arrival. Before का मीनिंग क्या हो गया? बिफोर कंजंक्शन का मीनिंग हो गया के पहले। तो मेरे आने से पहले क्या हुआ? मैरी निकल चुकी थी। तो Mary had left before my arrival. I began my work after they had gone. वो चले गए उसके बाद मैंने अपना काम स्टार्ट किया। तो आफ्टर कंजंक्शन का मीनिंग क्या हुआ? आफ्टर कंजंक्शन का मीनिंग हुआ उसके बाद। I have not seen Mercy since she was married. जब से उसकी शादी हुई थी मैंने उसको देखा ही नहीं है। सिंस, सिंस का मीनिंग क्या हो गया? जब से। She will be happy when her mother returns from the market. जब उसकी माँ वापस आती है मार्केट से वो खुश हो जाएगी। When means जब। तो ये सारे के सारे conjunctions आपके कौन से हैं? आपके सारे के सारे conjunctions ऑफ टाइम है। अब इनके कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को पढ़ते हैं। सबसे पहला important concept conjunction of time का है सिंस का कॉन्सेप्ट। देखो जब भी सिंस कंजंक्शन ऑफ टाइम की तरह यूज होता है, ये जो सिंस होता है ना दो तरह की कैटेगरीज में आता है। एक आता है कंजंक्शन ऑफ रीजन में और एक आता है कंजंक्शन ऑफ टाइम में। तो जब भी सिंस टाइम वाली कैटेगरी में आएगा, मैं अभी रीज़न वाली कैटेगरी की बात नहीं कर रही हूँ, ये कॉन्सेप्ट सिर्फ और सिर्फ टाइम वाली कैटेगरी का है। तो ये जिस टेंस के बारे में बात कर रहा होगा वो टेंस या तो परफेक्ट टेंस होगा या फिर वो टेंस कौन सा होगा, वो टेंस या फिर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस होगा। इसके अलावा कोई और टेंस के बारे में सिंस बात नहीं कर सकता। दूसरी चीज़, सिंस के बाद जो टेंस आएगा वो हमेशा और हमेशा कौन सा होगा, वो हमेशा और हमेशा सिंपल पास्ट ही होगा। इसके अलावा कोई और टेंस नहीं आ सकता। For example, I have been teaching English. मैं इंग्लिश कब से पढ़ा रही हूँ? जब से मेरी शादी हुई। For example, since I got married. तो जब से मेरी शादी हुई है तब से मैं इंग्लिश पढ़ा रही हूँ। अब इस सेंटेंस को बहुत ध्यान से देखो, सिंस कब से ये काम, कब से, सिंस किसके लिए यूज़ हुआ है? Present perfect, present perfect continuous tense के लिए यूज़ हुआ है, बिल्कुल सही है। सिंस के बाद कौन सा टेंस है? सिंपल पास्ट, बिल्कुल सही है। तो क्या कंजंक्शन ऑफ टाइम का पहला कॉन्सेप्ट सभी को क्लियर है या नहीं?
I want this class to be very interactive, तो इसीलिए सभी लोग मुझे ना साथ के साथ बताते हुए भी चलेंगे कि समझ आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो क्या एक पहला कॉन्सेप्ट क्लियर है कि सिंस जिस टेस्ट, सिंस जिस टेंस के बारे में हमें बताता है वो परफेक्ट या परफेक्ट कॉन्टिन्यूस होता है, और जो उसके बाद वाला टेंस होता है वो सिंपल पास्ट ही हो सकता है और कोई टेंस नहीं आ सकता। कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं, let's look at certain examples. कहाँ गए हमारे एग्जाम्पल्स, जस्ट वन सेकेंड। तो कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। देखिए, I have never seen him since his father died. जब से उसके फादर की डेथ हुई है तब से मैंने उसे देखा ही नहीं है। देखो सिंस लगा हुआ था, सिंस से पहले कौन सा टेंस था? सिंस से पहले आपका प्रेजेंट परफेक्ट टेंस था। सिंस के बाद कौन सा टेंस आया? सिंस के बाद आपका सिंपल पास्ट टेंस आया। Many new developments have taken place since I left home. जब से मैंने घर छोड़ा है बहुत सारे डेवलपमेंट्स हो गए हैं। सिंस से पहले कौन सा टेंस आया? सिंस से पहले आपका प्रेजेंट परफेक्ट टेंस आया। सिंस के बाद कौन सा टेंस आया? सिंपल पास्ट टेंस आया। तो जब भी सिंस लगा हुआ होगा और वो कंजंक्शन ऑफ टाइम की बात कर रहा होगा, आप सिर्फ यही टेंस का इस्तेमाल कर सकते हो। परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस का मतलब होता है हैज़ और have plus been plus V one plus I N G. Has and have plus been plus verb की first form plus I N G, इसको बोलते हैं प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस। चलो आगे बढ़ते हैं, अगले कॉन्सेप्ट पर आते हैं। अगला कॉन्सेप्ट हमारा क्या था? अगला कॉन्सेप्ट था हमारा, हम बाकी की बात करते हैं। अगली बात जो हम करने वाले हैं कंजंक्शन ऑफ टाइम में, वो बात करने वाले हैं आफ्टर और बिफोर की। आफ्टर और बिफोर में क्या दिया हुआ है? देखो, अगर मैं आफ्टर की बात करूँ, if I talk about after, जब भी दो एक्शंस हो रहे हैं और ये दोनों के दोनों एक्शंस कहाँ के हैं? ये दोनों के दोनों एक्शंस पुराने हैं, पास्ट के हैं। तो जो एक्शन ज़्यादा पुराना होता है, जो एक्शन कौन सा होता है ज़्यादा पुराना होता है, उसके साथ आप जो टेंस यूज़ करते हो वो होता है आपका पास्ट परफेक्ट टेंस। मतलब आप क्या यूज़ करते हो? हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ करते हो। जो एक्शन कम पुराना होता है या जो एक्शन पहले हुआ होता है उसके साथ आप कौन सा टेंस यूज़ करते हो? उसके साथ आप यूज़ करते हो सिंपल पास्ट टेंस। इसका मतलब है क्या यूज़ करोगे? वर्ब की सेकेंड फॉर्म यूज़ करोगे। तो बहुत क्लासिक एग्जाम्पल इसका, the patient, the patient had died before the doctor came. Doctor के आने से पहले पेशेंट की डेथ हो गई। The patient died after the doctor had come. The patient died after the doctor had come. इन दोनों सेंटेंसेस को बहुत ध्यान से देखो, एक आफ्टर वर्ड ने और एक बिफोर वर्ड ने पूरा का पूरा टेंस चेंज कर दिया। देख पा रहे हो, बिफोर था इसका मतलब ये वाला एक्शन पहले हुआ, ये वाला एक्शन बाद में हुआ। जो एक्शन पहले हुआ उसके साथ हमने हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ करी, जो एक्शन बाद में हुआ उसके साथ हमने वर्ब की सेकेंड फॉर्म यूज़ करी। आफ्टर वर्ड आया, आफ्टर वर्ड आने का मतलब क्या है, ये वाला एक्शन बाद में हुआ, ये वाला एक्शन पहले हुआ। जो एक्शन पहले हुआ उसके साथ हमने had plus V three use किया, जो एक्शन बाद में हुआ उसके साथ हमने सिंपल पास्ट टेंस यूज़ किया। तो आफ्टर और बिफोर हमें क्या बता रहे हैं? आफ्टर और बिफोर हमें बता रहे हैं कौन सा एक्शन पहले हुआ और कौन सा एक्शन बाद में हुआ। क्लियर सभी को? जो एक्शन पहले होगा उसके साथ पास्ट परफेक्ट टेंस यूज़ करोगे, जो एक्शन बाद में होगा उसके साथ सिंपल पास्ट टेंस का इस्तेमाल करोगे। Concept number two clear, conjunction of time का। चलो कंजंक्शन ऑफ टाइम में आगे बढ़ते हैं, अगले कॉन्सेप्ट पे आते हैं, and that is concept number three. Concept number three कहता है कि कंजंक्शन ऑफ टाइम में जब भी आपको when they रखा होता है, क्या दे रखा होता है, when they रखा होता है, और वो एक्शन फ्यूचर के होते हैं। वो एक्शन कहाँ के होते हैं? वो एक्शन फ्यूचर के होते हैं। तो जो एक्शन पहले होता है, जो एक्शन फ्यूचर में कहाँ होगा, पहले होगा, उस एक्शन के साथ आप कौन सा टेंस यूज़ करोगे? उस एक्शन के साथ आप सिंपल प्रेजेंट टेंस यूज़ करोगे। और जो एक्शन बाद में होगा उस एक्शन के साथ आप सिंपल फ्यूचर टेंस का इस्तेमाल करोगे। क्या चीज़? जो एक्शन पहले होगा फ्यूचर में उसके साथ सिंपल प्रेजेंट टेंस, और जो एक्शन बाद में होगा फ्यूचर में उसके साथ सिंपल फ्यूचर टेंस का इस्तेमाल होगा। फॉर एग्जाम्पल मैंने लिखा when my mother comes, जब मेरी मम्मी आएंगी, I will give her this dress, मैं उनको ये ड्रेस दूंगी। तो जब मेरी मम्मी आएंगी मैं उनको ये ड्रेस दूंगी, तो पहले वो आएंगी और ड्रेस बाद में दूंगी। तो जो एक्शन पहले हुआ, दोनों एक्शंस फ्यूचर के हैं, और जो एक्शन पहले हुआ उसके साथ हमने क्या यूज़ किया, उसके साथ हमने सिंपल प्रेजेंट टेंस यूज़ किया। जो एक्शन बाद में हुआ उसके साथ हमने कौन सा टेंस यूज़ किया, उसके साथ हमने सिंपल फ्यूचर टेंस का इस्तेमाल किया। क्लियर सभी को कॉन्सेप्ट नंबर थ्री? चलो और एग्जाम्पल्स देखते हैं। Let's look at some more examples. और कंजंक्शन ऑफ टाइम देखते हैं। अगला कंजंक्शन ऑफ टाइम जो है हमारा वो है अनटिल और अनलेस। ये दोनों भी हमारे कंजंक्शन ऑफ टाइम के अंदर आते हैं। इसमें स्पेसिफिकली ये वाला अनटिल और टिल, ये दोनों आते हैं कंजंक्शन ऑफ टाइम के अंदर।
और ये जो अनलेस होता है ये कंडीशन, कंजंक्शन ऑफ कंडीशन के अंदर आता है। अभी हम इसको आगे पढ़ेंगे कंजंक्शन ऑफ कंडीशन, तो वहाँ पे क्या आता है, कंडीशन के अंदर अनलेस आता है। तो इन दोनों में फ़र्क भी यही होता है। बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछते भी हैं कि मैम अनटिल और अनलेस में डिफरेंस क्या है। तो इन दोनों में डिफरेंस यही है कि अनटिल और टिल टाइम के बारे में बताते हैं, जबकि जो अनलेस होता है वो कंडीशन के बारे में बताता है। फॉर एग्जाम्पल मैंने बोला मेरा उस समय तक इंतज़ार करो जब तक मैं आ नहीं जाता। वेट डैश आई कम, <clears throat> तो यहाँ पे क्या आएगा, वेट टिल आई कम भी सही है, वेट अनटिल आई कम भी। अनटिल की दोनों स्पेलिंग सही होती हैं, U N T I L भी सही होता है, U N T I double L भी सही होता है। तो wait till I come, wait until I come. जबकि कंडीशन वाला <coughs> अनलेस कब लगता है, अनलेस लगता है I will not say anything, मैं जब तक कुछ भी नहीं कहूँगी, unless he makes his point clear. तो मैंने कंडीशन क्या रखी, मैंने कंडीशन रखी कि उसको अपना पॉइंट क्लियर रखना पड़ेगा। तो जब तक वो अपना पॉइंट क्लियर नहीं कर देता तब तक मैं कुछ भी नहीं कहूँगी। तो ये क्या है, दिस इज़ अ कंडीशन, ये एक कंडीशन है। तो यहाँ पे क्या आया, unless. So I will not say anything unless he makes his point clear. Unless the government take some strict steps corruption will not end. जब तक सरकार कुछ स्ट्रिक्ट स्टेप्स नहीं ले लेती करप्शन जो है ख़त्म नहीं होगा। तो अनलेस को हम कंडीशन के केस में लगाते हैं, अनटिल को हम टाइम के केस में लगाते हैं। अनटिल और टिल बिल्कुल सेम होते हैं, कोई खास डिफरेंस नहीं होता। बस एक छोटा सा डिफरेंस क्या होता है कि टिल को हम सेंटेंस के स्टार्ट में नहीं लगा सकते, जबकि अनटिल को हम सेंटेंस के स्टार्ट में लगा सकते हैं। Till can not be used at the start of a sentence, whereas until can be used. So this was the difference. Clear सभी को? तो वे यही बात अभी हमने बोली कि जो अनटिल है वो कंजंक्शन ऑफ टाइम है, जबकि जो अनलेस है वो कंजंक्शन ऑफ कंडीशन है, और इन दोनों को एक दूसरे की जगहों पे हम यूज़ नहीं करते हैं। I shall wait until you come, मैं तब तक इंतज़ार करूँगी जब तक तुम नहीं आते, मतलब मैं उस समय तक इंतज़ार करूँगी। I shall fail unless you help me, अगर तुम मेरी मदद नहीं करोगे तो मैं फेल हो जाऊँगी। तो एक कंडीशन है, एक तरीके से क्या है, अगर, और ये अनटिल क्या है, जब तक। क्लियर? चलो अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो बहुत सारे लोगों को एक मन में डाउट है, और वो डाउट क्या रहता है कि मैम अनलेस के साथ नेगेटिव वर्ड यूज़ नहीं करते, अनलेस के साथ नॉट नहीं लगाते। ये कॉन्सेप्ट बहुत लोग रट लेते हैं, लेकिन देखो ऐसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता। कॉन्सेप्ट ये होता है कि अनलेस के साथ जो फर्स्ट वाला क्लॉज होता है, जो अनलेस के जस्ट बाद वाला होता है, उसमें नॉट नहीं लगाते। फॉर एग्जाम्पल मैंने एक सेंटेंस लिखा, unless you work hard You will fail unless you don't work hard, you will fail. मैंने लिखा unless you work hard you will not pass. अब देखो इस कॉन्सेप्ट को बहुत ध्यान से समझना क्योंकि इसमें आप बहुत बार गलतियां करते हो। तो अनलेस का कॉन्सेप्ट क्या कहता है? अनलेस का कॉन्सेप्ट कहता है कि जो अनलेस के जस्ट बाद वाला फ्रेज है, ये वाला, इसमें नॉट नहीं आना चाहिए, क्योंकि अनलेस अपने आप में ही नेगेटिव होता है। अनलेस का मतलब क्या होता है? अगर नहीं। तो अनलेस जो वर्ड है वो अपने आप में ही नेगेटिव होता है, तो अनलेस के बाद वाला जो क्लॉज है उसमें नॉट नहीं आना चाहिए। तो ये सही था, जब तक तुम मेहनत नहीं करोगे तब तक तुम फेल ही होगे। Unless you don't work hard, unless के बाद वाले में नॉट नहीं आना चाहिए था, ये गलत था। अनलेस you work hard, जब तक तुम मेहनत नहीं करोगे तब तक तुम पास नहीं होगे, ये वाला भी सही था। तो what was the concept? Concept ये था कि ये जो नॉट है ये सेकंड वाले में आ सकता है, बस अनलेस के बाद वाले फ्रेज में ये नहीं आएगा। इज दिस कॉन्सेप्ट क्लियर सभी को? अनटिल, अनलेस और टिल का। चलो आगे बढ़ते हैं, अगले कैटेगरी ऑफ conjunctions पे आते हैं। और अगली कैटेगरी है हमारे conjunctions की कॉज और रीज़न। रीज़न और कॉज के conjunctions क्या क्या है। तो देखो सिंस, अभी हमने पढ़ा था सिंस कंजंक्शन ऑफ टाइम होता है, लेकिन सिंस जो है वो कंजंक्शन ऑफ कॉज और रीज़न भी होता है। Since, because, as, for, owing to, due to, ये सारे के सारे आपके क्या हैं? ये सारे के सारे conjunctions हैं आपके रीज़न के। मतलब इन सभी वर्ड्स के आगे हमेशा क्या आएगा? इन सभी वर्ड्स के आगे हमेशा कोई ना कोई रीज़न आएगा या फिर हमेशा कोई ना कोई कारण आएगा। आप हमेशा कारण बताओगे इन सारे के सारे वर्ड्स के आगे। Since I was not well, because I was not well, as I was not well, for I was not well, owing to my ill health, due to my ill health. तो इन सब के आगे रीज़न आता है और फिर रिजल्ट आता है। तो रिजल्ट जो है रीज़न के हमेशा बाद में आएगा या इनके पहले भी आ सकता है, लेकिन इनके तुरंत बाद हमेशा सिर्फ और सिर्फ रीज़न ही आएगा, इसीलिए उनको कंजंक्शन ऑफ रीज़न बोला जाता है।
कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। ही ट्रैवल्ड होम, वो घर गया, क्यों? क्योंकि उसकी मदर की डेथ हो गई थी। इसके आगे हमने क्या दिया? इसके आगे हमने रीज़न दिया, क्योंकि ये कंजंक्शन ऑफ रीज़न था। सिंस इट इज़ डार्क, क्योंकि बहुत अंधेरा है, अपने साथ टॉर्च ले जाओ। सिंस इट इज़ डार्क, क्योंकि बहुत अंधेरा है। इसके आगे हमने क्या दिया? रीज़न दिया। As she is my sister, क्योंकि वो मेरी बहन है इसलिए मैं उसे पसंद करता हूँ। एज के आगे हमने क्या दिया? रीज़न दिया। तो कंजंक्शन ऑफ रीजंस के आगे हम हमेशा रीज़न ही देते हैं, हम और कुछ नहीं दे सकते। चलो कुछ और देखते हैं। अब एक बहुत लोगों के मन में आता है कि मैम डिफरेंस क्या होता है, बिकॉज, फॉर, सिंस, ये तीनों शब्द एक जैसे लगते हैं हमें, लेकिन इन तीनों शब्दों में, इन conjunctions में रीज़न के एक बहुत माइन्यूट सा डिफरेंस होता है। डिफरेंस क्या होता है कि अगर आप किसी चीज़ को बिकॉज कहते हो तो आप बहुत जोर दे के उस चीज़ को कह रहे हो। I will not take the class because I am not well. तो बहुत ज़्यादा फोर्स दे के जब हम कहते हैं तब हम कहते हैं बिकॉज, कि ये कारण बहुत स्ट्रांग है। अगर मैं कोई बहुत स्ट्रॉन्ग कारण बता रही होती हूँ तो हम क्या यूज़ करते हैं? बिकॉज। अगर कारण बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर होता है, कारण के अंदर कोई दम नहीं होता, उस रीज़न के अंदर कोई दम नहीं होता, उसकी लीस्ट फोर्स होती है, बहुत कमज़ोर होता है, तो हम किस कंजंक्शन का यूज़ करते हैं? तब हम यूज़ करते हैं फॉर। सिंस का हम इस्तेमाल करते हैं जब ना ही बहुत स्ट्रांग होता है ना ही बहुत कमज़ोर होता है, बीच का सा जब होता है, तब हम क्या यूज़ करते हैं? तब हम सिंस कंजंक्शन का इस्तेमाल करते हैं। ही फेल्ड, वो फेल हुआ क्योंकि उसने मेहनत नहीं करी थी, तो ये एक बहुत स्ट्रॉन्ग रीज़न है, इसलिए हमने क्या यूज़ किया? Because. He could not catch me up, वो मुझे नहीं पकड़ पाया क्योंकि वो लेजी था। स्ट्रॉन्ग होता तो बिकॉज लगा देते, नॉर्मली कह रहे हो सिंस लगा दो, हल्का फुल्का सा रीज़न है तो क्या लगा दोगे? फॉर लगा दोगे। यही डिफरेंस होता है इन तीनों में, इसके अलावा कोई और डिफरेंस नहीं होता है। तीनों ही तीनों आपके conjunctions ऑफ रीजंस होते हैं और तीनों के बाद ही रीज़न आता है। आगे बढ़ते हैं। अब एक बहुत बड़ी मिस्टेक या बहुत बार एरर डिटेक्शन के क्वेश्चंस में इस कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन आते हैं। जब भी आपके सेंटेंस में द रीज़न लिखा हो, क्या लिखा हो? द रीज़न इज, हमेशा याद रखना ये बहुत बार आपको एग्जाम्स में देखने को मिलेगा क्वेश्चन, इसलिए मैंने इसको एक अलग कॉन्सेप्ट बना के पढ़ा रही हूँ। द रीज़न इज लिखा हो तो हमेशा याद रखना, हमेशा याद रखना इसके आगे कभी भी बिकॉज मत लगा देना, कभी भी इसके आगे ड्यू टू नहीं लगा देना, कभी भी इसके आगे ओइंग टू, ओइंग टू का मतलब भी क्या होता है, इस वजह से ओइंग टू मत लगा देना। द रीज़न के आगे कभी भी ये वर्ड्स नहीं आ सकते, you can never use this words. आप द रीज़न के आगे दैट लगा सकते हो, वाई लगा सकते हो। The reason is that he did not study seriously, the reason why he failed is that he did not study seriously. तो वाई लग सकता है अगर आप रिजल्ट बता रहे हो उसके बाद, तो दैट लगता है वो रीज़न बताने के लिए, लेकिन कभी भी because, due to, owing to या फिर एज नहीं लग सकता, या फिर सिंस नहीं लग सकता, कंजंक्शन ऑफ रीज़न की तरह। कॉन्सेप्ट क्लियर सभी को? एवरीवन? चलो आगे बढ़ते हैं, अगली कैटेगरी ऑफ conjunctions पे आते हैं और अगली कैटेगरी है हमारे conjunctions की रिजल्ट और कॉन्सिक्वेंस। बहुत ज़्यादा परेशान मत हो, अभी जितने भी कॉन्सेप्ट आपको पढ़ा रही हूँ ना, अभी आपको मुझे दस ग्यारह कैटेगरीज पढ़ानी है कंजंक्शन की, उनके सारे conjunctions पढ़ाने हैं। लास्ट में मैं आप लोगों को एक पीडीएफ भी दूंगी जिसमें सारी कैटेगरीज के conjunctions लिखे होंगे, हर कंजंक्शन का हिंदी मीनिंग भी लिखा होगा। तो ज़रूरी क्या है, और हम लास्ट में इसके क्वेश्चंस भी करेंगे बहुत सारे, तो आपको एक कॉन्सेप्ट ऑटोमेटिकली रट जाएंगे। सो डोंट वरी, हर एक कॉन्सेप्ट के ऊपर हम बहुत सारे बहुत सारे क्वेश्चंस भी करेंगे। अब आते हैं रिजल्ट और कॉन्सिक्वेंस पे। अभी हमने कौन सी कैटेगरी पढ़ी थी? रीज़न वाली कैटेगरी पढ़ी थी। अब हम पढ़ने वाले हैं रिजल्ट वाली, जो रिजल्ट बताते हैं। कौन कौन से कंजंक्शन हैं जो रिजल्ट बताते हैं? दस। Therefore, hence, consequently, as a result of, that's why, henceforth. तो ये सारे के सारे conjunctions क्या बताएंगे? ये सारे के सारे conjunctions आपको रिजल्ट बताएंगे, इसीलिए ऐसा हुआ। तो इन सारे के सारे conjunctions के बाद हमेशा क्या आएगा? इन सारे के सारे conjunctions के बाद हमेशा और हमेशा आप रिजल्ट का ही इस्तेमाल करोगे। For example, example, he failed, that's why his parents scolded him. वो फेल हुआ इस कारण की वजह से उसके मम्मी पापा ने उसकी डांट लगाई। Hence his parents scolded him, therefore his parents scolded him. तो ये सारे के सारे क्या हैं? ये सारे के सारे conjunctions ऑफ रिजल्ट हैं, या ये सारे के सारे conjunctions ऑफ कॉन्सिक्वेंस हैं। Consequently his parents scolded him. Yes, तो ये एग्जाम्पल्स में हो गया हमारा वही चीज़ कि कोई भी एक रीज़न लिखो, उसके बाद कंजंक्शन लगाओ, कंजंक्शन ऑफ रिजल्ट, और उसके बाद रिजल्ट लिख दो। तो क्या मैं इससे एक बात ये कह सकती हूँ बेटा कि ये जो रिजल्ट वाले conjunctions हैं ये कभी भी किसी भी पैराग्राफ की स्टार्टिंग नहीं हो सकते।
ये कभी भी स्टार्टर का रोल नहीं प्ले कर सकते। तो जितने भी ये वाले conjunctions हैं ये कभी भी स्टार्टिंग में नहीं आ सकते, ये कभी भी स्टार्टर का रोल नहीं प्ले कर सकते। क्यों नहीं स्टार्टिंग में आ सकते, क्यों नहीं ये स्टार्टर का रोल प्ले कर सकते? क्योंकि इनसे पहले हमेशा रीज़न आएगा, रीज़न, कंजंक्शन और रिजल्ट। तो ये बीच में तो आ सकते हैं, ये ना ही कभी स्टार्टिंग में आ सकते, ना ही कभी लास्ट में आ सकते। ये वाले जो जितने भी conjunctions हैं ये सब के सब सिर्फ बीच में ही आ सकते हैं। तो जितने भी मैंने यहाँ पे conjunctions लिखे हैं आप लोगों के सामने, ये कभी भी स्टार्टर नहीं हो सकते, कभी भी स्टार्टिंग में नहीं आ सकते। क्लियर? चलो अगली कैटेगरी पे आते हैं। अगली कैटेगरी क्या है? अगली कैटेगरी है कंजंक्शन ऑफ पर्पस। वो conjunctions जो हमें किसी चीज़ का कारण बताते हैं, वो conjunctions जो हमें किसी चीज़ का पर्पस बताते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं? Conjunctions of purpose. For example so that. So that जब एक साथ आता है तो इसका मीनिंग क्या होता है? इसका मीनिंग होता है जिससे कि। We eat so that we may live, हम खाते हैं जिससे कि हम जी सकें। सिर्फ दैट भी, दैट का मतलब क्या होता है कि, ये भी पर्पस बताता है। We eat that we may live, हम खाना इसलिए खाते हैं कि हम जीत सकें। In order to, in order to का मतलब भी क्या होता है? जिसके, जिससे। He came to me in order to take my book, वो मेरे घर आया जिससे कि वो मेरी किताब ले सकता। तो ये सारे के सारे क्या बताते हैं? सारे के सारे पर्पस बताते हैं कि वो चीज़ क्यों एग्जिस्ट करती है। क्या बताते हैं ये? उसका एग्जिस्टेंस बताते हैं कि उस चीज़ का एग्जिस्टेंस क्या है, वो चीज़ क्यों है। हाँ, इन ऑर्डर टू ताकि भी कह सकते हैं। तो example, we eat that we may live, हम खाना खाते हैं कि हम जी सकें। I will help him now, मैं उसकी मदद करूँगा जिससे कि वो कल मेरी मदद कर सके। So that he can help me tomorrow, तो मैं उसकी अब मदद करूँगा जिससे कि वो कल मेरी हेल्प कर सके। एमिका ट्रैवल टू अबूजा, वो अबूजा गई in order, in order to भी होता है, इन ऑर्डर टू के आगे क्या लगाते हैं? इन ऑर्डर टू भी होता है, इन ऑर्डर that भी होता है। दोनों का ही मीनिंग क्या होता है? जिससे कि, जिससे कि वो अपने भाई को देख सके, अपने भाई से मिल सके। तो वो अबूजा इसलिए गई जिससे कि वो अपने भाई से मिल सके। तो ये सारे के सारे आपके कौन से conjunctions हो गए? ये सारे के सारे आपके conjunctions ऑफ पर्पस या एग्जिस्टेंस हो गए। ये वाली कैटेगरी क्लियर सभी को?
यस, चलो अगली कैटेगरी ऑफ conjunctions पे आते हैं, वो है एडिंग इन्फॉर्मेशन। वो conjunctions जो इन्फॉर्मेशन ऐड करते हैं, वो conjunctions जो दो चीज़ों को, दो अलग-अलग सेंटेंसेस हैं और एक दूसरे को इन्फॉर्म कर रहे हैं, एक दूसरे में एडिश-, ऐड कर रहे हैं इन्फॉर्मेशन, तो वो सारे के सारे conjunctions इस कैटेगरी में आते हैं। अब दो सबसे बड़ी कैटेगरीज होती हैं कंजंक्शन की, एक होती है एडिशनल और एक होती है कॉन्ट्रास्ट। इन दो कैटेगरीज को हम बहुत डिटेल में पढ़ेंगे अपनी अगली क्लास में। कम से कम मान लो बीस बीस कंजंक्शन दोनों कैटेगरी में है, और ये वाली जो कैटेगरी है वो एग्जामिनर की फेवरेट कैटेगरी है, यहाँ से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं। तो इन वाली कैटेगरीज को एडिंग, एडिशनल कैटेगरी और कंट्रास्ट कैटेगरी, इसको हम अगली क्लास में पढ़ेंगे और बहुत सारे क्वेश्चंस भी हम करेंगे। टोटल हम ग्यारह कैटेगरीज ऑफ conjunctions पढ़ेंगे, ठीक है। तो कल करेंगे अब इस क्लास को आगे की कैटेगरीज के साथ। और कोई डाउट हो, कोई दिक्कत हो तो मुझे इस नंबर पे व्हाट्सएप करके पूछ लेना। This is the number. एक होमवर्क क्वेश्चन दे रही हूँ, उसका आंसर ज़रूर देना कमेंट सेक्शन में। जो भी बच्चा सही आंसर देगा उसमें से एक बच्चे को कुछ एक बुक भी मिल जाएगी। तो आज का होमवर्क क्वेश्चन ये है कि आप मुझे एक सेंटेंस बना के दोगे इस कंजंक्शन का। तो इस कंजंक्शन का आपको मुझे एक सेंटेंस बना के देना है, ठीक है। तो आज का सेशन यही एंड कर रहे हैं। तीन सेंटेंसेस सभी लोग मिलके बोलेंगे। One two three and go. English is a very easy language. I am very good at English and I'll definitely get my dream job. Thank you everyone. Bye bye. Take care. Stay blessed.